राज क्रमचारी संयुक्त परिशाद उत्तर प्रदीस के प्रांतिया बाहर पर सोमवार को पंचाय चनाओ के दोरान COVID-19 से जान गवानने वाले क्रमचारियों सक्षकों के लिए प्रदीस के सभी कार्यालेों में सर्ध्यांजली सभा आयोजित किया गया जिसके तहस सिचाई विवाग के सरकल कारयाले में राज क्रमचारी संयुक्त परिशत के जिलाध ध्यक्ष दुर्ग विजय के नेत्युत में पदधिकारी और क्रमचारियों ने मृतक क्रमचारियों के चित्र पर पुस्पर अर्पित कर उन्हें श्रत धांच ली दी साथ ही दो मिनट का मौन रखकर उनके आत्मा की शान्ती के लिए भगवान से प्रात्ना की जिसके संबंध में परिशत के जिला ध्यक्ष दुर्ग विजय ने कहा कि त्रियस्तरी पंचैट चिनौ के दौरान ड्यूटी में लगे क्रमचारी संक्रमित हुए और जब वहां से वापस आए तो संक्रमित होने से उनकी मौत हो गई उसी के संबंध में शर्दांजली सभा का आयोजन किया गया है उन्होंने कहा कि हमारी प्रदेश सरकार से मांग है कि चिनौर ड्यूटी के दौरान संक्रमित होने से जिन क्रमचारीों की मौत हुई है उनकी परिवार की एक सदस्री को नौकरी और पचास लाख रुपेद दिये जाए इस उसर पर अधिकारी और क्रमचारी मौजूद रहे इस संबंध में गुरकपूर्णियों से बात करते वे राज क्रमचारी संयक्त परिशत की जिलाद ध्यक्ष दुर्ग विजय ने कहा को को कर देशों में आज करमचारी यों के लिए 10 वजय आयो जीत की गई थी उसी के क्रम में आज बोर्ट कुल्यक्ष में राज कमचारी संजुत परिशत के नफित्युमें जलपत के सभी विवागों में का इक्रम जलाए जा रहा है इस इक्रम में आज हूं लोग सभी सदा धिकारी और हमारे धिकारी यहां पर उपस्तित हैं दो मिनिट का आप सभी लोग मौन धरार करने हैं दूर्ग विजा जिलाद दच राज करमचारी संजुक पर्षत गोरगपो आज इफसेश के आवान पर पूरे भारत के करमचारी जो कुरोना काल में जिनकी मृत हो गई है उसी के तहट आज डेढ़ बजे पूरे 31 मरी दिन सो मौर को एक कारिकरम आयोजित किया जा रहा संजाजरी सभा अरपित की जा रहे है हमारे तमाम साथी कुरोना से जब पंचाय चुनाओं से लोट के आ रहे हैं उसमें कुरोना के सिकार हो गए जिन्होंने अपना जिन्दगी और पूरा परिवार छोड़ करके चले गया उन्हें के करम में हमारी संगठन हमेशा परांती नितित मांग करती है कि 50 लाख रुपए उन करमचारियों को दिया जा और एक परिवार को नोकरी दिया जा इसी की तत्वादान में आज संदाजरी सभा सबको अरपित की गई थी उसी के करम में राजकरमचारिश संजुग परिशत के नितित में जनपत गोर्यपूर में सिचाईवा के कारियालन नलकु परांगण में किया जा रहा है और हमारी ये सरकार से मांग है कि कम से कम 50 लाख रुपए एक परिवार को और एक नोकरी तत्काल मुहिया कराई जा झाल